यहाँ पे ऐसे नहीं लग रहा है कि ये टीएफटी पैनल है, यहाँ पे आपको ये भी एमोलेड के जैसे फील दे। वेलकम दोस्तों, नमस्कार। तो ये है एफ सीरीज का Samsung F23 5G smartphone. तो बहुत सारे भाइयों के कमेंट्स ये आ रहे थे कि भाई ये फोन अभी मिल रहा है मात्र ग्यारह हज़ार में, और यहाँ पे इसमें मिलता है सेवन फिफ्टी जी का चिपसेट स्नैपड्रैगन का। तो डिस्प्ले कैसा है, बैटरी कैसी, साथ ही में परफॉर्मेंस कैसा है, कैमरा कैसा है, तो इसलिए इसको बाय कर लिया आपके भाई ने। और ये मेरे पास में चार जी बी एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट है। इसमें आपको एक और वेरिएंट देखने मिलता है जो कि सिक्स जी बी एक सौ अट्ठाईस वाला। और ये फोन मैंने ऑफलाइन मार्केट से बाय किया है बारह हज़ार पाँच सौ में, और जो सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है वो आपको मिलता है अभी तेरह हज़ार पाँच सौ में। लेकिन आपके पास में अगर आईसीआईसीआई का क्रेडिट कार्ड होगा तो इसके ऊपर आपको पंद्रह सौ का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि ये फोन आपको मिलेगा चार एक सौ अट्ठाईस वाला ग्यारह हज़ार में। और ये जो ऑफर है आपको बीबीडी से लेने की फ्लिपकार्ट के ऊपर, साथ ही में सैमसंग के साइट के ऊपर और किसी भी ऑफलाइन शॉप के ऊपर जहाँ पे सैमसंग फोन अवेलेबल रहते हैं, आपको ये आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड की ऑफर मिल जाएगी। तो मात्र ग्यारह हज़ार में सैमसंग का ये स्मार्टफोन कैसा है, क्योंकि अब तक मैंने जो है वो तीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार के ऊपर तक के स्मार्टफोन यूज़ किए, लेकिन ग्यारह हज़ार का फ़ोन पहली बार मैं बाय किया हूँ जो कि सैमसंग का है। तो चलिए करते हैं फिर इसकी क्विक अनबॉक्सिंग, देखते हैं कैसा है स्मार्टफोन और आपको जल्दी इसकी डिटेल में रिव्यू वीडियो भी आने वाली है। और आपको भी एक छोटा सा काम करना है, बहुत ही आसान है, वीडियो तो आप देख ही रहे हो ना, और लाइक भी करने वाले हो, तो साथ ही में सब्सक्राइब को भी यानी कि दबा दो, सब्सक्राइब कर दो यार। आपका एक सब्सक्राइब डबल मोटिवेट करता है हमें ऐसे कंटेंट लाने के लिए, तो सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो कुछ ऐसे आपको देखने मिलता है एफ ट्वेंटी थ्री का बॉक्स। ये जो है ये एस ट्वेंटी एफ ई का बॉक्स है। ये कितना बड़ा बॉक्स है, और ये देखो कितना स्लिम बॉक्स कर दिया इसके सामने, बहुत ही स्लिम यहाँ पे हो चुका है। तो यहाँ पे करते हैं इसकी सील ब्रेक। तो ये बॉक्स ओपन, बहुत ही स्लिम बॉक्स है। और बॉक्स में अगर आप देखो तो यहाँ पे चार्जर देखने नहीं मिलता। यहाँ पे है सिम इजेक्टर पिन, और इसमें आपको देखने मिलता है कुछ डॉक्यूमेंटेशन। और यहाँ पे आपको मिलती है केबल जो कि टाइप सी टू सी वाली केबल है। यहाँ पे आपको कोई भी बैक केस देखने नहीं मिलती। तो इनको हम करते हैं साइड में, और यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले स्मार्टफोन। तो ये रहा हमारा स्मार्टफोन। तो कुछ ऐसे आपको देखने मिलता है। तो अनरैप करते हैं। ओके, तो ये देखिए ये रहा स्मार्टफोन, और दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका कलर। तो ये कलर आपको देखने मिलता है कॉपर ब्लश, और यहाँ पे सैमसंग की ब्रांडिंग है, ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, और ये है आपको फ्लैश लाइट देखने मिलता है। पचास एमबी का मेन प्राइमरी कैमरा आपको यहाँ पे ओ देखने नहीं मिलता। आठ का अल्ट्रा वाइड और दो का आपको माइक्रो कैमरा देखने मिलता है। पीछे से कंप्लीटली यहाँ पे जो बैक है आपको प्लास्टिक का देखने मिलता है, और जो फ्रेम है आपको ये भी प्लास्टिक की ही देखने मिलती है। तो इसका हम वेट भी कर लेते हैं, वन नाइन्टी एट ग्राम का ये फ़ोन है, तो ज़्यादा कुछ हेवी लग भी नहीं रहा है, यानी कि दो सौ ग्राम से अंदर का ये फ़ोन आपको देखने मिलता है। और यहाँ पे हमारे पास में A fifty two S five G भी है, और इसका भी बैक प्लास्टिक का और फ्रेम भी प्लास्टिक की है। और ये जो कैमरा मॉडल है आपको लगभग थोड़ा सा यहाँ पे सेम टू सेम ही लग रहा है। और अगर बात हम करें बैक प्लास्टिक की तो देखिए ये थोड़ा सा हार्ड है, थोड़ा स्टर्डी है, और ये थोड़ा सा यानी कि उससे थोड़ा मामूली वीक है, क्योंकि यहाँ पे प्राइस का आपको डिफरेंस देखने मिलता है। तो सैमसंग के महंगे फ़ोन में भी प्लास्टिक आता है और यहाँ पे सस्ते मिड रेंज के फ़ोन में भी आपको प्लास्टिक ही देखने मिलता है। इस साइड में आपको देखने मिलता है पावर ऑन ऑफ की और यहाँ पे ही आपको मिलता है बायोमेट्रिक सेंसर जो कि साइड माउंटेड है और ये है volume up and down keys. इधर बाजू आपको देखने मिलता है सिम कार्ड ट्रे और यहाँ पे आपको सिम कार्ड ट्रे मिलता है ट्रिपल, यानी कि आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। और यहाँ पे आप वन टीबी तक के मेमोरी कार्ड लगा करके एक्सपांड कर सकते हो मेमोरी को। और इस फोन में आपको कोई भी आईपी रेटिंग देखने नहीं मिलती, तो आपको इसके सिम कार्ड ट्रे के ऊपर कोई भी रबराइज गास्केट देखने नहीं मिलता, तो आप इसको पानी से थोड़ा सा बचा करके ही रखना। और नीचे आपको देखने मिलता है टाइप सी का पोर्ट यानी कि चार्जिंग के लिए, और यहाँ पे आपको प्राइमरी माइक देखने मिलता है और आपको यहाँ पे हेडफोन जैक भी देखने मिलता है। यहाँ पे आपको एक सिंगल मोनो स्पीकर देखने मिलता है, इसमें आपको कोई भी स्टीरियो स्पीकर देखने नहीं मिलता। तो चलिए करते हैं इसको बूट, और बूट करने के बाद में इसका करते हैं सेटअप और आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ आपको इसमें देखने मिलता है, कैसा इसका डिस्प्ले वगैरह है, कौन सा सिक्योरिटी पैच अभी चल रहा है, क्या कुछ है, सब कुछ अभी आप देखो। तो अभी हमने F23 का सेटअप कंप्लीट कर लिया है, फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। हमने यहाँ पे सिम भी डाल लिया जियो का, और आपको सबसे पहले यहाँ पे फोर जी प्लस का सिग्नल देखने मिलता है। अगर आप ध्यान से देखो तो ये है एल टी प्लस, यानी कि आपको यहाँ पे फोर जी प्लस देखने मिलता है और यहाँ पे बिल्कुल कांस्टेंट मिल रहा है। और ये जो डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की एक T F T full H D display है जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। तो इस डिस्प्ले का कॉन्स क्या है कि इसमें आपको मिलता है एक टी एफ टी का पैनल, वैसे तो ये फुल एच डी प्लस है, साथ में 120 हर्ट्ज है, गोरिल्ला ग्लास 5 भी है। तो हम इसके डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं S twenty F E five G के डिस्प्ले के साथ में, जो कि एमोलेड डिस्प्ले है और ये एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन है। तो सबसे पहले हम दोनों ही स्मार्टफोन के ब्राइटनेस को फुल कर लेते हैं। तो ये S twenty F E full है और ये एफ ट्वेंटी थ्री, इसको भी हमने फुल कर लिया। दोनों ही सॉन्ग्स को हम प्ले कर लेते हैं। ये हमने प्ले किया, ये भी हमने प्ले किया। तो सबसे पहले हम सेटिंग में जा करके इन दोनों ही का जो रिजोल्यूशन है उसको हम बिल्कुल 1440p के ऊपर कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे 1440p, ओके, और ये नीचे बाजू जो है ये है F23, तो ये भी सपोर्ट करता है 4K तक के, ओके। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं 1440p, ये रहा, ओके। और यहाँ पे हम दोनों ही वीडियो को साथ में प्ले कर देते हैं। तो अभी आप देखो कि दोनों ही डिस्प्ले में आपको सेम टू सेम सॉन्ग्स देखने मिल रहे हैं। यहाँ पे आप बताओ कि किसकी क्वालिटी आपको अच्छी मिल रही है। जो कलर्स है ना दोनों ही में आपको बिल्कुल बहुत ही एक्यूरेट देखने मिल रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसे नहीं लग रहा है कि ये टी एफ टी पैनल है, यहाँ पे आपको ये भी एमोलेड के जैसे फील देगा, यानी कि एक्चुअल में फ़र्क है, लेकिन अगर आप देखो ध्यान से तो ये एक टी एफ टी पैनल है और एक एमोलेड पैनल है। जो कलर्स है देखो दोनों ही के आपको बहुत ही एक्यूरेट और बिल्कुल लगभग समान देखने मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आप ऐसे नहीं बोल सकते हो कि ये टी एफ टी बहुत ही लो क्वालिटी का है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से डिस्प्ले को यानी कि एमोलेड को भी टक्कर दे रहा है। तो यहाँ पे आपको ग्यारह हज़ार में जो डिस्प्ले मिल रहा है टी एफ टी वाला, वो सच में इम्प्रेस करता है। अभी आप देखो तो यहाँ पे दोनों ही मैंने एच डी आर वीडियोस को प्ले कर दिया है और ऊपर वाला एस ट्वेंटी एफ ई और नीचे वाला अगर आप देखो तो ये है F twenty three T F T वाला। तो यहाँ पे दोनों ही का डिस्प्ले यानी कि ब्राइटनेस फुल है और आप देखो कि क्वालिटी जो है ना किसकी अच्छी मिल रही है, यानी कि एमोलेड तो एमोलेड ही है, लेकिन जो टी एफ टी वो भी बहुत ही शार्प और एक्यूरेट कलर दिखा रहा है। देखिए कितना अच्छा कलर आपको यहाँ पे भी देखने मिला है जो कि टी एफ टी है।
आपको यहाँ पे फ़र्क देखने मिल रहा होगा। एक्चुअल में एमोलेड एमोलेड होता है, लेकिन ये देखिए यहाँ पे आपको कलर थोड़ा और ज़्यादा अच्छा मिल रहा है जो कि टी वाला है। तो देखो कि यहाँ पे क्वालिटी आपको बहुत ही ज़्यादा बेटर मिल रही है इस रेंज में। तो मैं भी कुछ शौक हुआ कि भाई इतनी अच्छी क्वालिटी कैसे मिल सकती है एक टी पैनल की। तो मैंने F23 के TFT display को कंपेयर किया S twenty F के एमोलेड डिस्प्ले के साथ में। तो हाँ एमोलेड तो एमोलेड होता है, यहाँ पे क्वालिटी आपको अच्छी मिलेगी। यहाँ पे जो विविडनेस है, पंचीनेस है, जो कलर बूस्ट वगैरह आते हैं, तो वो डेफिनेटली यहाँ पे डीप ब्लैक वो आपको एमोलेड में अच्छे मिलने वाले हैं। लेकिन अगर हम बात करें ग्यारह हज़ार के हिसाब से, तो जो ये डिस्प्ले है टी का, वो आपको ऐसे फील नहीं देगा कि बिल्कुल चीप है। अगर आप देखो तो इसे कलर बिल्कुल ऑन पॉइंट है। और आपने वीडियो में देखा भी और मैं पर्सनली खुद भी शौक हुआ था कि भाई इतने अच्छे कलर से कैसे निकाल पा रहा है। और, और आप लोगों को एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगा कि भाई ये जो पार्ट है, ये जो वीडियो क्लिप है, मैंने बिल्कुल भी एडिट नहीं की है और ना ही ये फ़ोन मुझे सैमसंग ने दिया है, तो ये कोई पेड रिव्यू बिल्कुल भी नहीं है। आप में से कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि अभी तो सेल चल रही है और ये जो भाई है ये इतनी तारीफ क्यों कर रहा है और टी को एमोलेड के बराबर में बता रहा है। तो एक्चुअल में टी को मैं एमोलेड के बराबर में नहीं बता रहा हूँ, लेकिन जो क्वालिटी है टी की जो आपको मिल रहा है ग्यारह हज़ार में, वो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। मैंने जो फील किया मैंने आपको बिल्कुल शेयर कर दिया, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि बहुत से लोग 11-12 के रेंज में फ़ोन खरीदना चाहते हैं, लेकिन जस्ट because वो क्या करते हैं कि सिर्फ टीएफटी के लिए फ़ोन को बाय नहीं कर रहे। तो ये कोई पेड रिव्यू नहीं है, लेकिन जो मैंने फील किया मैंने उनको बता दिया। इसके बदले में आपको m33 भी आता है, लेकिन वहाँ पे एक्सिनॉस मिलता है, तो वो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि स्नैपड्रैगन 750G के साथ में आपको एक स्टेबल परफॉर्मेंस मिलेगा। तो डेफिनेटली टीएफटी के लिए आप इसको इग्नोर मत करो, ऐसे मेरा कहना। बात करें इस फोन की बैटरी की, तो आपको मिलती है पाँच एम एच की बैटरी और ये फोन पच्चीस वाट चार्जिंग को सपोर्ट भी करता है। और आपको बॉक्स में type C to C cable मिलती है, तो आपको बस ये अडाप्टर खरीदना पड़ेगा जो कि पच्चीस वाट का है, जो कि आपको मिलेगा तेरह सौ रुपये का। तो लगभग इससे डेढ़ घंटे में फ़ोन फुल्ली चार्ज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। और बैटरी बैकअप कैसा है, कितना यहाँ पे एस ओ टी मिलता है, ये तो आपको सब कुछ मैं बातें यूज़ करने के बाद ही बता पाऊंगा। बहुत ही जल्दी मैं इसका रिव्यू लाने की कोशिश भी करूंगा आपके लिए। तो हम आ चुके हैं सॉफ्टवेयर के अंदर। यहाँ पे आप देखो तो वन you आई फोर पॉइंट वन है, ये वन you आई कोर नहीं है, और ये जो है एंड्रॉयड ट्वेल्व का वर्जन है। आप देखो तो यहाँ पे आपको लेटेस्ट एंड्रॉयड ट्वेल्व भी देखने मिल जाता है। और यहाँ पे जो सिक्योरिटी पैच लेवल चल रहा है वो है एक जून दो हज़ार बाईस का। तो फिर हमने यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट को चेक किया, तो जैसे हमने अनबॉक्स किया हमें यहाँ पे एक अपडेट देखने मिलती है जो कि लगभग है चार सौ तेरह एम बी की। तो हमने इसको डाउनलोड के ऊपर लगा दिया और अभी जो सिक्योरिटी पैच लेवल हो चुका है वो एक जुलाई दो हज़ार बाईस का। अभी भी ये दो महीने पुराना है, लेकिन आपको बहुत जल्दी अपडेट भी आ सकती है नई वाली। अपडेट के पहले ये थोड़ा सा ऐसे लैग और जिटर कर रहा था, लेकिन अभी बहुत ही स्मूथ चल रहा है। अब यहाँ पे हम जाते हैं डिस्प्ले के सेटिंग में, ये रहा डिस्प्ले, और यहाँ पे आपको देखने मिलता है मोशन स्मूथनेस। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने मिलते हैं, एक है स्टैंडर्ड सिक्सटी हर्ट्स वाला और एक है वन ट्वेंटी हर्ट्स वाला, लेकिन ये अडाप्टिव है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेंशन है get smoother animation and scrolling by automatically adjust your screen refresh rate up to one twenty hertz. तो यहाँ पे ये अडेप्टिवली काम करता है, तो यहाँ पे इसलिए हमने इसको ऑन किया था। तो देखो कि जैसे हम यहाँ पे यूज़ करना बंद कर देते हैं ये सिक्सटी हर्ट्स हो जाएगा।
तो अडेप्टिव तरीके से काम करता है, ऐसे कुछ है। यहाँ पे जैसे हमने सेटिंग में गए स्क्रॉल किया तो यहाँ पे ये काम कर रहा है। हम इसको साइड बाय साइड कंपेयर भी करते हैं। तो ये मेरा साइड में एस ट्वेंटी एफ भी है जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्स को सपोर्ट करता है। तो अभी हम यहाँ पे स्क्रॉल कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल ग्यारह हज़ार में वन ट्वेंटी हर्ट्स का फील सैमसंग दे रहा है। देखो यहाँ पे भी स्मूथ है और यहाँ पे भी लगभग आपको सेम, यानी कि same to same one twenty hertz का आपको फील देखने मिल रहा है। ऐसे कुछ भी ऐसे मुझे इशू तो बिल्कुल नहीं लग रहा है, दोनों ही स्मूथ है। बात करें इसके यूआई की तो आपको वन you आई फोर देखने मिलते हैं और यहाँ पे आपको जो फीचर्स देखने मिलते हैं वो बिल्कुल भरपूर है। जैसे कि अगर आप देखो एनएफसी का सपोर्ट भी, यानी कि आप सैमसंग पे का यूज़ कर पाओगे। साथ ही में आपको वाईफाई कॉलिंग देखने मिलता है, यहाँ पे एक्स्ट्रा ड्रीम का आपको फीचर्स देखने मिलता है, साथ ही में आपको डॉल्बी एटमॉस भी देखने मिलता है, सिक्योर फोल्डर भी है, ऑल जी लाइव भी आपको देखने मिलता है। और हम बैटरी एंड डिवाइस केयर में जाते हैं तो आपको यहाँ पे एक जो नया फीचर्स है वन you आई फोर में बैटरी प्रोटेक्ट वाला, वो भी आपको देखने मिलता है, जो कि 85% तक बैटरी चार्ज करता है और ये आपको यहाँ पे भी देखने मिलता है। और हम बात करें पे रैम प्लस की, यानी कि वर्चुअल रैम की, तो मेमोरी में यहाँ पे आपको नीचे बाजू रैम प्लस का ऑप्शन देखने मिलता है। ये देखिए रैम प्लस, तो चार जी बी तो आप चार जी बी ऐड कर सकते हो और आठ जी बी का, आठ जी बी तो नहीं इसमें, छः जी बी तो आप छः जी बी इसमें ऐड कर सकते हो। तो जो मेन मेन फीचर्स है वन you आई फोर पॉइंट वन में आपको यहाँ पे सभी देखने मिलते हैं। अभी हम जाते हैं कैमरा you आई के अंदर, तो आपको यहाँ पे जो फीचर्स है कुछ ऐसे देखने मिलते हैं, फन है, पोर्ट्रेट मोड है, साथ ही फोटो, वीडियो मोड, और यहाँ पे आपको रियर में देखने मिलता है फोर के थर्टी एफ पी एस तक के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। आपको इसमें ओ एस का सपोर्ट नहीं मिलता। और मोड में अगर आप देखो तो आपको मिलता है pro mode, single take, night mode, food, panorama, micro, slow motion, super slow motion और हाइपर लैप्स। बात करें सेल्फी कैमरा की, तो सेल्फी वीडियो में आपको मिलता है यहाँ पे फुल एच डी थर्टी एफ तक के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको फ्रंट या फिर रियर में फोर के का ऑप्शन नहीं मिलता वीडियो रिकॉर्डिंग में। और जो सेल्फी कैमरा आपको मिलता है वो आठ एम पी का है। अभी आपको सैंपल देखो, तो आपने कैमरा सैंपल तो देख लिए। तो जो प्राइस के ऊपर आपको ये फ़ोन मिल रहा है और आपको यहाँ पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप भी है और जो सेल्फी कैमरा आपको मिलता है सिर्फ आठ मेगापिक्सल का, लेकिन यहाँ पे जो आठ एम पी का सेल्फी कैमरा है ये मुझे ऐसा लगा था कि भाई इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, लेकिन आप अगर डे लाइट में फोटोज़ खींचते हो डेफिनेटली ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है। मुझे इसका सेल्फी कैमरा अच्छा लगा फोटोज़ के लिए। वीडियो के अंदर आप यहाँ पे सिर्फ फोर के थर्टी एफ पी एस तक ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। अब यहाँ पे सेल्फी कैमरा तो मुझे अच्छा लगा ही लगा, साथ ही में जो रियर कैमरा वो भी अच्छा आउटपुट दे रहा है। तो यहाँ पे प्राइस के हिसाब से कैमरा मुझे ओके ओके लगा, यानी कि आप यहाँ पे डिसअपॉइंट बिल्कुल नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसे चाइनीज कंपनी है जो कि थर्टी टू एम पी का सेल्फी कैमरा देती है, लेकिन वहाँ पे आउटपुट इतना अच्छा नहीं आता। तो ये एट एम पी का कैमरा थर्टी टू एम पी से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर अच्छा काम कर रहा है, ऐसे मुझे लगता है। डेफिनेटली यहाँ पे कैमरा में जो प्राइस के हिसाब से फ़ोन मिल रहा है वो अच्छा काम कर रहा है, यहाँ पे मुझे कोई शिकायत नहीं लगी। जो लोग सिर्फ सैमसंग स्मार्टफोन को पसंद करते हैं, जिनका बजट 11 से 12 15 के बीच में है, वो डेफिनेटली इस फोन को कंसिडर कर सकते हैं। किसी को अपने मम्मी पापा को गिफ्ट करना हो तो डेफिनेटली वो तो बिल्कुल दे सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है, क्योंकि ये फ़ोन 5G रेडी भी है। तो जब भी 5G आएगा तो आप 12 बैंड के साथ में 5G स्टेबल तरीके से चला पाओगे। और जो चिपसेट है सेवन फिफ्टी जी स्नैपड्रैगन का, ये एक स्टेबल चिपसेट है।
ट्राइड एंड टेस्टेड है, तो यहाँ पे ज़्यादा थ्रोटलिंग और हीटिंग के इश्यूज भी आपको देखने नहीं मिलते जैसे कि आपको एक्सिनोस में देखने मिलते हैं। बस कॉन्स एक ही है कि आपको मिलता है टीएफटी का पैनल, जो कि मैंने आपको क्लियर कर दिया कि भाई इतना भी ये चीप क्वालिटी का पैनल नहीं है, आपको यहाँ पे अच्छी क्वालिटी का पैनल मिलता है जो कि एमोलेड के साथ भी अच्छे से उसको टक्कर दे सकता है। डेफिनेटली यहाँ पे पैनल अच्छा है, मुझे पर्सनली फील हुआ, अच्छा लगा। और इस फोन को मुझे कौन से स्मार्टफोन के साथ में कंपेयर करना चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हो। तो कुछ ऐसा ये फ़ोन है और मुझे पहली बार में जो लगा मैंने आपको बता दिया, शेयर कर दिया। अगर आपका बजट 11-12 के आसपास है, बिल्कुल स्ट्रिक्ट बजट है, तो आप इसको आप देख सकते हो। लेकिन आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करना है, ढाई तीन साल के लिए या फिर उससे ऊपर भी, तो आप इसके अंदर छः जी बी रैम का स्मार्टफोन लो, क्योंकि चार जी बी बाद में थोड़ा स्लो हो जाता है। छः जी बी यहाँ पे आपको सफिशिएंट रहेगा। और इसमें जो भी कुछ कॉन्स वगैरह होते हैं या फिर कुछ इश्यूज आते हैं तो डेफिनेटली आपको मैं जल्दी वीडियो देने की कोशिश करूंगा। और बहुत ही जल्दी यानी कि आपको कल या फिर परसों के दिन में आपको एस ट्वेंटी वन एफ ई का भी वीडियो आने वाला है, क्योंकि फ़ोन अभी तक मुझे रिसीव नहीं हुआ है। तो आप अगर देख रहे हो एस ट्वेंटी वन एफ ई भी डिस्काउंट के अंदर, तो उस वीडियो को देखना ना भूलना, आपको बहुत सारी बातें उसमें मैं क्लियर कर दूंगा। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो के साथ में। बाय बाय दोस्तों।